हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग इंग्लिश के एक मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक को क्लियर करने वाले हैं, जो कि इस प्रकार से है। टॉपिक आपका रहेगा दोस्तों आर्टिकल एंड स्पीच। आर्टिकल क्या होता है, स्पीच क्या होता है, उसके MCQ questions के बारे में हम लोग डील करने वाले हैं, ठीक है, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसके पहले भी जो है दोस्तों इंग्लिश के पार्ट 5 तक जो है ना वीडियोस बना दिए गए हैं। अगर आप उसको नहीं देखे होंगे ना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है उसका लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं। उसके साथ साथ इसका PDF पाने के लिए टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाए, ठीक है। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि क्या क्या MCQ क्वेश्चन इसमें से पूछा गया है, ठीक है। देखिए जैसे कि मैंने बताया ये आपका यूनिट 4 का है, जिसमें से हम लोग को आर्टिकल पढ़ना है, स्पीच पढ़ना है, डायलॉग्स पढ़ना है, डिबेट एंड प्रेजेंटेशन स्किल्स के इंपॉर्टेंट MCQ questions के बारे में जानना है, ठीक है। तो पहले हम लोग आर्टिकल के MCQ को जानते हैं, ठीक है। देखिए पहला MCQ है आपका आर्टिकल is a, article क्या है, आर्टिकल क्या है, ठीक है। तो आर्टिकल क्या है, short piece of writing, long piece of writing. तो हाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा, लॉन्ग पीस ऑफ राइटिंग, क्योंकि article is a long piece of writing होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 2 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 2 में क्या लिखा हुआ, what can an article describe. बोला जा रहा है ना कि एक आर्टिकल जो है क्या डिस्क्राइब करता है, एक आर्टिकल क्या डिस्क्राइब करता है। आर्टिकल मतलब समझते हैं जो एसे वगैरह लिखा जाता है ना, निबंध वगैरह, लेख वगैरह, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आर्टिकल कहते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल जो है ना क्या दर्शाता है, एक इवेंट को, कोई घटना को दर्शाता है, कोई एक्सपीरियंस को दर्शाता है, कोई, कोई व्यक्ति के जीवन को दर्शाता है, कि ऑल ऑफ this सभी को दर्शाता है, ठीक है। तो सभी को दर्शाता है ये, ठीक है। कौन, आर्टिकल। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ these हो जाएगा, है ना। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 3 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 3 में क्या लिखा हुआ है, how many paragraphs should be there in article. बोला जा रहा है ना कि आर्टिकल जब हम लोग लिखते हैं ना तो उसमें से कितने पैराग्राफ होना चाहिए, वो कितने पैराग्राफ में बटा हुआ होना चाहिए, ठीक है। कौन सा आर्टिकल, ठीक है, तो कितने पैराग्राफ में बटा हो जाना चाहिए, 3 टू 4, कितना, 3 टू 4। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 3 टू 4, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में क्या लिखा हुआ है कि which of the following is not an element of an article. क्या बोला दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है ना कौन जो है आर्टिकल का तत्व नहीं है। क्या है, निम्नलिखित में से कौन ऐसा है जो आर्टिकल का तत्व नहीं है। क्या डेट नहीं है, सब्सक्रिप्शन नहीं है, सॉल्यूशन नहीं है, कि क्या नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस, ठीक है, क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस, ठीक है। कि क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोला है, what should the first paragraph of an article be all about. बोला जा रहा है ना कि अगर आप पैराग्राफ लिखते हैं, आर्टिकल लिखते हैं, तो आर्टिकल का पहला पैराग्राफ में क्या लिखा जाता है, ठीक है। तो आर्टिकल का पहला पैराग्राफ में जो है ना उसका डेफिनेशन लिखा जाता है, उसका ब्रीफ लिखा जाता है, जिस, जिसके बारे में आप लिखना चाहते हैं, जिस टॉपिक के बारे में लिखना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए हम विद्यार्थियों के जीवन के बारे में लिख रहे हैं, स्टूडेंट लाइफ के बारे में लिख रहे हैं, ठीक है, तो स्टूडेंट्स के बारे में बताना पड़ेगा आपको ब्रीफ में पहला, ठीक है, कि स्टूडेंट किसको कहते हैं, है ना। तो उसी को हम लोग वही पूछा गया यहाँ पे कि अगर आप आर्टिकल लिखते हैं तो आर्टिकल के पहले पैराग्राफ में क्या होता है, तो क्या होता है, उसका ब्रीफ होता है, टॉपिक का ब्रीफ होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आपका, ठीक है। अगर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है कि on which parameters is article writing assessed. बोला गया ना कि लेख जो है, लेखन का मूल्यांकन जो है ना किस मापदंड पर किया जाता है, लेख लेखन का मूल्यांकन जो है, चेक जो है उसको किस मापदंडों पर किया जाता है, तो उसके कंटेंट के हिसाब से भी चेक किया जाता है, एक्सप्रेशन के हिसाब से भी, फ्लुएंसी और फॉर्मेट के हिसाब से भी चेक किया जाता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है कि how should an article be ended. बोला जा रहा है ना कि एक आर्टिकल का अंत जो है ना कैसे होना चाहिए, एक आर्टिकल का अंत जो है कैसे होना चाहिए, ठीक है। तो थैंकिंग द ऑडियंस, और ऑडियंस को थैंक बोल करके, greeting the audience with a suitable conclusion, कि एक सुटेबल जो है कंक्लूजन निष्कर्ष दे करके, तो हाँ, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक सुटेबल निष्कर्ष दे करके जो है एक आर्टिकल का अंत किया जाना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, क्वेश्चन नंबर एट में क्या है कि pick the right one out in context of the article writing. क्या बोल रहा है कि इसमें से क्या करना, एक आर्टिकल का जो सही तत्व होता है ना उसको चुन, चुनना है, ठीक है। तो आर्टिकल का सही तत्व क्या होता है, हेडिंग और टाइटल, ठीक है। जिसमें हम लोग आर्टिकल लिखते हैं ना, तो आर्टिकल में जो है सबसे पहले हेडिंग से डालते हैं और टाइटल ही लिखते हैं उसका। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइटिंग आंसर, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या पूछा हुआ है कि which of the following can be added to make an article writing interesting. देखिए बोला जा रहा है ना कि आर्टिकल को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, आर्टिकल को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए उसमें क्या चीज़ जोड़ा जाता है, या तो क्या हम लोग जोड़ सकते हैं, ठीक है। क्वाइट्स जोड़ सकते हैं, स्टैटिक्स जोड़ सकते हैं, बोथ ए एंड बी, कि नेदर ए और नोर बी, मतलब क्वाइट जोड़ सकते हैं कि स्टैटिक्स जोड़ सकते हैं, कि दोनों जोड़ सकते हैं, कि दोनों में से कोई नहीं जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग दोनों जोड़ सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए ऑप्शन नंबर सी जो है बोथ ए एंड बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, क्वेश्चन नंबर टेन में क्या लिखा हुआ, what should be the ratio of active and passive voice while writing an article. देखिए बोला ना कि जब हम लोग एक आर्टिकल लिखते हैं, ठीक है, तो आर्टिकल लिखने के समय उसका रेशियो क्या होना चाहिए? तो रेशियो क्या होता है, सत्तर अनुपात तीस होता है। क्या होता है, सत्तर रेशियो तीस होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें, क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है कि what is placed on the top of an article. बोला जा रहा है ना कि एक आर्टिकल जिसमें लिखते हैं ना, तो आर्टिकल के ऊपर में जो है ना, आर्टिकल के सबसे ऊपर में क्या लिखा जाता है, ठीक है। तो आर्टिकल के सबसे ऊपर में आप जानते भी होंगे क्या डेट लिखा जाता है, नहीं, क्या लिखा जाता है, हेडिंग्स लिखा जाता है और टाइटल ही लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है, हेडिंग्स और टाइटल लिखा जाता है, ठीक है। फिर देखिए आगे लिखा हुआ है कि what is placed just below the title of an article. बोला जा रहा है ना कि एक आर्टिकल में जो है ना टाइटल के नीचे क्या लिखा जाता है, ठीक है, तो बाई लाइन लिखा जाता है। क्या, बाई लाइन इसका राइट आंसर हो जाएगा, मतलब बारह का जो है ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए option question number thirteen, question number thirteen में क्या लिखा हुआ है, which of the following is correct about the title in the article writing. बोला जा रहा है ना कि आर्टिकल राइटिंग में जो है ना टाइटल के तहत जो है कौन सा कथन सत्य है, कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इट शुड बी जो है ना, मतलब ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा it should be eye catching. मतलब देखिए आर्टिकल राइटिंग में जो है ना ऐसा होना चाहिए ना वो, ताकि आपके आँख मतलब होता है ना आकर्षित करना, ठीक है, अपने आपको आकर्षित कर ले, ठीक है, ऐसा होना चाहिए वो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या लिखा हुआ, what is fluency in article writing. क्या बोला है, what is fluency in the article writing. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, the ability to weave content together, option number, option number A जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या है कि what are the element of marking section में ऑफ आर्टिकल राइटिंग। देखिए बोल रहा है ना जैसे मान लीजिए आर्टिकल आप लिखे हैं, ठीक है, तो आर्टिकल में नंबरिंग करने के लिए जो है ना किस तथ्य का प्रयोग किया जाता है, आर्टिकल में नंबरिंग करने के लिए जो है ना किसका प्रयोग किया जाता है, क्या देखा जाता है, फॉर्मेट देखा जाता है, कंटेंट देखा जाता है, एक्सप्रेशन देखा जाता है, कि सभी चीज़ देखा जाता है, ठीक है। तो सभी चीज़ देख करके ही नंबरिंग वहाँ पे दिया जाता है, मतलब उसका मूल्यांकन किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या पूछा हुआ है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में है कि what are the constituents of format in article writing. बोला गया क्या कि लेख लेखन में जो ना प्रारूप के घटक क्या है, प्रारूप के घटक जो है वो क्या होते हैं, तो क्या होते हैं प्रारूप के घटक क्या होते हैं, बहुत A and B means headings भी होते हैं और राइटर्स नेम भी होते हैं। क्या होते हैं, हेडिंग्स भी और राइटर्स नेम, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में है कि what are the constituent of expression in article writing, मतलब आर्टिकल राइटिंग में जो है ना एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो क्या होता है, स्पेलिंग्स, ग्रामेटिकल एक्यूरेसी क्या होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन में क्या लिखा हुआ है कि what are the element of conclusion in article writing.
कि आर्टिकल राइटिंग में जो है कंक्लूजन का तथ्य क्या होता है, कंक्लूजन का जो है ना वो तथ्य क्या होता है, कंक्लूजन का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो क्या होता है, सजेशंस होता है, रिमीडियल्स मेजर्स होता है, रिमाइंडर्स होता है, कि ऑल ऑफ दिस। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 में है कि an article should be written in, एक आर्टिकल को जो है ना किसमें लिखा जाना चाहिए, ठीक है, अ सिंगल पैराग्राफ में, क्लियर पैराग्राफ में, इनफॉर्मल language में, none of this. Right answer क्या हो जाएगा, option number B, clear paragraph में इसको लिखा जाना चाहिए। किसमें, क्लियर पैराग्राफ में इसको लिखा जाना चाहिए, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 20 क्या लिखा हुआ है कि one should writing an article before, one should writing an article before, ठीक है, मतलब आर्टिकल को जो लिखा जाता है उसके पहले क्या किया जाता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए आप कुछ किसी चीज़ के बारे में आप घर बनाइएगा, ठीक है, उसके बारे में रिसर्च कीजिएगा कि हाँ कैसा बनना चाहिए कैसा नहीं बनना चाहिए। तो वही बोला कि अगर आप आर्टिकल लिखते हैं तो उससे पहले क्या करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए, प्रे टू गॉड भगवान से प्रार्थना करना चाहिए, कि उसके बारे में रिसर्च करना चाहिए, तो वो टॉपिक के बारे में क्या करना चाहिए, रिसर्च करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 21 क्या लिखा हुआ है कि article writing is meant for, article writing का मतलब क्या होता है, small group of readers, large group of readers, unemployed people, only employed people. तो क्या होता है, लार्ज ग्रुप ऑफ रीडर्स जो है ना इसका राइट आंसर होता है, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 22 में क्या लिखा हुआ, what makes an article good, एक आर्टिकल को अच्छा क्या बनाता है, एक आर्टिकल को अच्छा क्या बनाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 23 में क्या लिखा हुआ, which of the following adds beauty to an article and makes it high scoring. बोला जा रहा है ना कि एक आर्टिकल को ब्यूटीफुल बनाने के लिए, मतलब सुंदर बनाने के लिए क्या किया जाता है, एक आर्टिकल को सुंदर बनाने के लिए क्या किया जाता है, ठीक है। तो हैंड राइटिंग जो है ना मतलब उत्कृष्ट तरीके से लिखना, लिखा जाना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ना इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप बढ़िया से लिखिएगा ना तो लोगों का क्या हो जाएगा, अट्रैक्शन उसके तरफ बढ़ेगा, और अट्रैक्शन जब बढ़ेगा ना तो लोग तुरंत उसको समझ जाएंगे, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 24 क्या है कि what is coherence in article writing. Coherence मतलब आर्टिकल राइटिंग में कोहेरेंस का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो क्या होता है, ऑल ऑफ दिस, मतलब लॉजिकल राइटिंग भी होता है, ऑर्डरली राइटिंग भी होता है, कॉन्स्टिट्यूट रिलेशन ऑफ पैराग्राफ्स भी होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस, ठीक है। फिर देखिए लास्ट जो क्वेश्चन आपका, who should be kept in the mind while writing a good article. बोल रहे हैं ना कि जिसमें आप आर्टिकल लिखते हैं तो आर्टिकल लिखने के समय जो है आपके माइंड में क्या होना चाहिए, क्या चीज़ चलना चाहिए। तो एडिटर ऑफ द न्यूज़पेपर के बारे में, ऑनर ऑफ द न्यूज़पेपर के बारे में, रीडर्स एंड देयर मूड। हाँ, तो रीडर्स जो पढ़ने वाले हैं उसके माइंड के बारे में सोचना चाहिए कि पढ़ने वाले कैसे कैसे तथ्य सोचेंगे, ठीक है, क्या क्या चीज़ सोचेंगे, उसके बारे में आपको ध्यान रखा जाना चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होंगे जितने भी आपको बताया गया। अगर आपको इसका PDF चाहिए होगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाए, जहाँ पे आपको PDF अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।